A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी Library Science से BLIS, CLIS, MLIS कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट, आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि बाकी स्टूडेंट तक भी लेक्चर का जो pdf है या फिर कोई भी जो इन्फॉर्मेशन, जो नोटिफिकेशन होता है वो उन तक पहुंच सके। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल का जो लिंक है, चैनल का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, किसी वीडियो में आप जाके वहाँ से व्हाट्सअप या टेलीग्राम का जो ग्रुप है उसको ज्वाइन कर ले। वहाँ पे आपको pdf वगैरह और कोई भी जो इन्फॉर्मेशन होता है वो वहाँ पे आपको मिल जाता है। तो एक बार आप लोग जो चैनल का यूट्यूब चैनल है उसके जो प्लेलिस्ट है वहाँ पे भी जा जाके आप विज़िट कर सकते हैं। चाहे आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी की गुना कर रहे हों, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की जो फॉर्म निकलते हैं, किसी भी स्टेट गवर्नमेंट हो गया, सेंट्रल गवर्नमेंट है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो गया, तो हम उसका से रिलेटेड वीडियो जो है वो डिटेल में डिस्कस करके डालते हैं। साथ में जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होता है उनके भी हमने काफ़ी सारे लेक्चर जो है वो कवर करा रखे हैं, तो उसको भी आप देख सकते हैं। तो जैसे कि आप लोगों का एग्ज़ाम जो है थर्ड ऑफ अगस्त से स्टार्ट होने वाला है, तो उसी रिगार्डिंग में हम ये सारे जो लेक्चर है आपका शूट करके डाल रहे हैं, जिसमें जो टॉप इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके एग्ज़ाम में अति महत्वपूर्ण है, जिसमें हमने आप लोगों का BLI 222 का ऑलरेडी जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो हमने डाल दिया है। तो यहाँ पे पेपर कोड है BLI 222, important question, most important question है जो कि आपका थर्ड अगस्त को इसका एग्ज़ाम होगा। तो list of short question, long question already डाल दिया है, अगर आपने वो वाले वीडियो नहीं देखे तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके उस वीडियो को भी देख सकते हैं। और ये शॉर्ट क्वेश्चन का है जिसमें आपको 250 वर्ड्स में जो आंसर है वो लिखना होता है। तो ये 30 नंबर का ये होता है और 40 नंबर वाला ऑलरेडी हमने बता दिया, जिसमें पूरे तरीके से आपको समझाया है कि किस तरीके से आप क्वेश्चन को लिखें अंदर, जो अब अगर आप एग्ज़ाम में बैठे हो तो किस तरीके से आपको क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आप कवर कर लें तो आपके काफ़ी अच्छे नंबर आ जाएंगे। और इसमें भी यकीन माने अगर ये सारे जो क्वेश्चन है जो हम आज बताएंगे, अगर आपने उनको पूरे अच्छे से कर लिया है तो आप लोगों के जो 30 नंबर है वो कहीं नहीं जाने वाले, इसके अंदर से ही सारे 30 नंबर आएंगे। तो कौन कौन सा क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन डिटेल में मैं डिस्कस नहीं करूंगा, हाँ इसमें थोड़ा थोड़ा आपको हिंट दे दूंगा क्योंकि फिर लेक्चर जो है वो लंबा हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी हमने थ्योरी पेपर भी शूट करके डाल दिया है और सेपरेट वीडियो भी लेके आ रहे हैं आप लोगों के, हर जो चैप्टर वाइज है उसका भी डाल रखा है, तो उसको आप जाके देख सकते हैं ऊपर आई बटन पर क्लिक करके या प्लेलिस्ट में जाके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं शॉर्ट क्वेश्चन का। जो फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, explain the concept of technological gatekeeper. ये जो ये जो क्वेश्चन है ये रिपीटेड क्वेश्चन है, इसको आप मतलब ऐसे मान लें कि हर बार आता है, तो इसको आप लिख लें। और उसके अलावा जो सेकंड है, explain Virtual reference service, virtual reference services क्या होती हैं उसको एक्सप्लेन करना है। थर्ड है distinguish between current awareness service and condense type information service. जो कंडेंस इंफॉर्मेशन टाइप सर्विसेज होती है उसको भी बताने हैं। तो ये सारे क्वेश्चन जो है ये जो आपका थर्ड अगस्त का है या फिर किसी भी टाइम आपका एग्ज़ाम होगा, हर बार ये क्वेश्चन है ये रिपीटेड हैं और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से लिए गए हैं और कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो हमेशा ही आते हैं, तो उसको हम आप लोगों को जो स्टार मार्क लगवा रहे हैं वो क्वेश्चन आप ऐसे मान लीजिए कि वो आने ही आने वाला है। फिर उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है यहाँ पे, describe the method of implication of a subject bibliography. Subject bibliography का इम्प्लीकेशन जो मेथड होता है उसको डिस्क्राइब करना है। यहाँ पे सब्जेक्ट और बिब्लियोग्राफी साथ में हो गया, आप लोग इसको सुधार लेना। और एक और एक बात, ये जो लॉन्ग क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन को जो लेक्चर हम कवर करा रहे हैं इसका जो pdf है ये आपको ग्रुप में मिल जाएगा, जो टेलीग्राम का ग्रुप है या व्हाट्सअप का ग्रुप है वो वहाँ पे मिल जाएगा। तो आप टेलीग्राम और व्हाट्सअप का जो ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो यहाँ पे अब है fifth question, distinguish between conventional and non conventional document. Very important question, इसको आप लोग ज़रूर मतलब करना। फिर उसके बाद सिक्स क्वेश्चन है, explain the different step to be observe while planning a user study. Very important, user study पे आपको long question and short question दोनों में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे यूज़र स्टडी जो होता है उसको प्लानिंग जब होता है तो उसमें कौन कौन से डिफरेंट स्टेप होते हैं वो बताने हैं। फिर list component of mass media, mass media से भी दो क्वेश्चन बनेंगे, एक या तो अगर आपको शॉर्ट क्वेश्चन में नहीं आया, शॉर्ट नोट में नहीं आया तो आपको लॉन्ग क्वेश्चन में ज़रूर देखने को मिलेगा। तो मास मीडिया के ऊपर हमने लॉन्ग क्वेश्चन जब डिस्कस किया था वहाँ पे भी आपको बताया था, और ये शॉर्ट क्वेश्चन में भी आपको शॉर्ट नोट के लिए आ जाता है। फिर उसके बाद एट्थ क्वेश्चन है यहाँ पे, explain the criteria to be followed while evaluating a yearbook and a almanac. Very very important, yearbook, almanac, uh, technological gatekeeper, ये सब जो है ये, ये कुछ फेवरेट टॉपिक हैं uh, जो BLI 222 से मतलब इग्नू वाले यहाँ से पिक करते हैं। तो इसको आप इसको तो ना ही छोड़े, इसको स्टार मार्क लगा लें। देखिए ये सारे जो क्वेश्चन है ना, ऐसा नहीं है कि ऐसे कहीं से भी उठा के डाल दिया है, ये सब अपने अनुभव के बेस पे हमने डाला है, क्योंकि आप लोगों का आप लोगों को हम काफ़ी टाइम से जो Library Science का जो ये जो कोर्स है ये सब करवा रहे हैं और काफ़ी कीनली ऑब्जर्व कर रहे हैं कि किस तरीके के क्वेश्चन आते रहे हैं। तो आप लोग तो ईयर बाई ईयर पास करके चले जाते हैं, बट हम लोगों का काम ही ये होता है पढ़ाना आप लोगों का। तो इतना तजुर्बा हो गया है कि किस तरीके के क्वेश्चन वो पूछ सकता है, उसी त, उसी लेवल के क्वेश्चन जो है हम लेके आए हैं। बाकी आप लोगों का मर्जी है, आप जहाँ से पढ़ना चाहें वहाँ से पढ़ सकते हैं, बट यकीन माने जो क्वेश्चन हम कराते हैं ये आपके भले के लिए ही करवाते हैं और ये आपके एग्ज़ाम में देखने को मिलता भी है। काफ़ी सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं, जो कमेंट करते हैं तो उनसे पता चलता है। बाकी अगर आप लोग भी आपका एग्ज़ाम हो गया, अगर आप कमेंट करते हैं तो हमें ज़रूर पता चलेगा कि आपको हेल्प हुआ नहीं हुआ। ये बात अलग है, आप मतलब।
एग्ज़ाम होने के बाद भूल जाते हैं, बट डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपको हमारे चैनल से थोड़ा बहुत भी हेल्प मिला हो तो उसका थोड़ा सा एक कमेंट करके ज़रूर बताया करें, क्योंकि उससे क्या होता है हमारा, हमें और हमारी टीम को काफ़ी बूस्ट मिलता है आपके लिए काम करने के लिए। तो देखिए ये तो था एट्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन है यहाँ पे, explain the role of R and D organisation as a source of information. Research and development organisation as a source of information किस तरीके से काम करता है, मतलब क्या है इसका रोल बताना है। तो डेफिनेटली एक सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है ही, रिसर्च एंड डेवलपमेंट होगा तो नया नया इन्फॉर्मेशन फाइंड आउट होगा और वो एक तरह से सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन बनेगा। तो ये है नाइन्थ क्वेश्चन। टेंथ क्वेश्चन है distinguish between exhaustive information need and catch up information need. Very important, star mark लगाएं। ये क्वेश्चन हमेशा ही आता है, या तो ये अभी शॉर्ट नोट में दिख रहा है, कभी आपको ये लॉन्ग नोट में भी, लॉन्ग क्वेश्चन में भी दिख जाएगा। तो इस तरीके से ये सारे क्वेश्चन हैं। फिर आगे देखते हैं, इलेवेंथ क्वेश्चन है, enumerate the different type of information user study. जैसे ऊपर बताया मैंने, यूज़र स्टडी से क्वेश्चन हमेशा ही बनता है, तो यहाँ पे क्वेश्चन का जो है वो आ, मतलब कहने का तरीका बदल जाएगा, but user study main focus रहेगा इनका। Discuss in detail oral information user study. Oral information user study मतलब जो बोल के जो यूज़र को बताया जाए कि आपको कैसे, मान लीजिए अगर आपने एक लाइब्रेरी ओपन किया और वहाँ पे जो स्टूडेंट है, वहाँ पे लोग हैं, उनको पता ही नहीं कि लाइब्रेरी को यूज़ कैसे करना है, तो उनको बोल के बताएंगे, कहीं कहीं पर लिखा हुआ होता है, तो इस तरीके से यूज़र स्टडी होती है। फिर यहाँ पे ट्वेल्थ क्वेश्चन है, distinct differentiate between short range and long range reference services. Very important, ये ऑल टाइम फेवरेट क्वेश्चन है इग्नू वालों के, तो ये वाला आप कर लें। देखिए इग्नू से कर रहे हैं, BLIS या फिर आप किसी भी यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं, जो Library Science के क्वेश्चन होते हैं वो सेम होते हैं, क्योंकि Library Science का सिलेबस हर, हर जगह सेम सेम सा होता है। तो आप चाहे दिल्ली यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं, चाहे बी एच यू से कर रहे हैं, कहीं से भी कर रहे हैं, आप इसको फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि हम इग्नू के सिलेबस से ही कवर कराते हैं, बट सिलेबस सबका सेम होता है। आप चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी का सिलेबस उठा के देख लें। तो ये था डिफरेंट। फिर उसके बाद है थर्टीन, यहाँ पे describe tertiary source of information with suitable example. Primary, secondary and tertiary, इससे क्वेश्चन लॉन्ग में भी आता है एंड शॉर्ट में भी आता है। तो एक तो ये हो गया। फिर उसके अलावा है fourteen question, what do you what do you mean by trade literature. Very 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 important, star लगाएं इस पर भी। ट्रेड लिटरेचर इनका एक फेवरेट टॉपिक है। फिफ्टीन क्वेश्चन है, briefly describe briefly any one component of mass media. अब मास मीडिया का देखिए दूसरा क्वेश्चन, जैसे कि मैं बता रहा हूँ आपको कि वर्डिंग मतलब चेंज कर सकता है, बट क्वेश्चन का जो मेन फोकस रहेगा वो वही रहेगा। तो यहाँ पे मास मीडिया से एक और क्वेश्चन आपको देखने को मिल गया। फिर describe the importance of electronic source based information user study. Electronic जो source based information user study होता है उसको डिस्क्राइब करना है। फिर सेवनटीन्थ है, explain the activity of a museum that make it an information provider. जो एक्टिविटी है म्यूजियम का उसको एक्सप्लेन करना है, जो कि मतलब एक तरह से इंफॉर्मेटन इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर की काम करता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर यहाँ पे है आ, जो कि लास्ट क्वेश्चन है हमारा, distinguish between every everyday information need and current information need, very important. ये वाला भी बहुत बार पूछा जाता है, तो इसको भी मार्क कर लें। और यकीन मानिए ये सारे क्वेश्चन अगर आपने मतलब कर लिए हैं, इन सब इन सारे टॉपिक को कवर कर लिया है, इस क्वेश्चन को, चलिए क्वेश्चन में जो टॉपिक टॉपिक मैंने आपको बताया वो टॉपिक और क्वेश्चन सब कवर कर लिया, तो आपके जो थर्टी नंबर है उसमें से ट्वेंटी फाइव नंबर तो कहीं पे भी नहीं जाएंगे। पाँच नंबर मैं इसलिए छोड़ रहा हूँ क्योंकि आपके कुछ कुछ आपके ग्रामेटिकल मिस्टेक या फिर आपने लिखने का तरीका अगर गलत लिखा है या फिर कुछ मतलब ऊपर नीचे कुछ कर दिया है मिस्टेक, तो उसके कारण कट जाएंगे। बाकी आपके थर्टी नंबर कहीं पे भी नहीं जाने वाले। तो इसीलिए आपको बोल रहे हैं कि इन सारे टॉपिक को अच्छे से कवर करें, इन सारे क्वेश्चन को कवर करें, और फिर आप जाके जब आप एग्ज़ाम हॉल में बैठेंगे, आपको क्वेश्चन पेपर हाथ में मिलेगा, तब आपको रियलाइजेशन होगा कि हाँ ये सारे क्वेश्चन तो हमने ऑलरेडी पहले से पढ़ रखे हैं। तो फिर डिपेंड करता है आपके ऊपर कि किस तरीके से आप उसको मतलब मेहनत करते हैं अपने अपने लिए। बाकी आपको आ, कोई भी दिक्कत हो लेक्चर के रिगार्डिंग या फिर किसी और टॉपिक पे आपको लेक्चर चाहिए तो प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें, किसी भी वीडियो के कमेंट में कर सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं आप सभी से अलग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।